जय श्री राम। श्री Ayodhya ram mandir के गर्भगृह में भगवान श्री रामलला की प्राण प्रतिष्ठा करने के बाद इक्यावन इंच की मूर्ति की पहली झलक दुनिया को देखने को मिली। पाँच साल के रामलला की यह दिव्य मूर्ति हम सभी का मन मोह रही है और उनकी यह दिव्य छवि हमारे मन और मस्तिष्क में अंकित हो गई है। हमारे लल्ला के श्रृंगार में कोई कमी नहीं रखी गई है। सभी तरह के रत्न आभूषणों से हमारे रामलला की मूर्ति को सिर से पैर तक सजाया गया है। तो आइए जानते हैं उनको किन किन आभूषणों से सजाया गया है। प्रभु राम के माथे पर जो तिलक लगा हुआ है वह डायमंड और रूबी का बना हुआ है। प्रभु राम ने सोने की बनी करघनी पहनी हुई है, जिसमें हीरे, रूबी, मोती और पन्ना लगा है। प्रभु के दोनों हाथों में सोने के बने हुए भुजबंद, जिसमें कीमती पत्थर लगे हुए हैं। साथ ही हाथ के कंगन में भी रत्न लगे हुए हैं। वहीं प्रभु के हाथों में एक मुद्रिका है, जिसमें भी रत्न लगे हुए हैं। भगवान राम के सोने के मुकुट में रूबी, पन्ना और हीरे लगे हुए हैं और कानों में मोर की आकृति के सोने के कुंडल, जिसमें हीरे, रूबी और पन्ना लगा हुआ है। भगवान के हृदय के पास कौस्तुभ मणि पहनी हुई है, जिसमें बड़ा सा हीरा व रूबी लगा हुआ है। भगवान के बाएं हाथ में सोने की धनुष जो मोतियों, रूबी और पन्ना जड़ित है और दाएं हाथ में सोने की धनुष है। भगवान राम ने पैरों में रत्न व डायमंड और रूबी से बनी पैंजनियां पहनी हुई है। साथ ही भगवान के चरणों में सोने की माला पहनाई गई है। वहीं भगवान के आसपास चांदी से खिलौने, जिसमें हाथी, घोड़ा, ऊंट आदि है। साथ ही दीप्तिमान प्रभामंडल पर सोने की छत्र लगी हुई है।
और सबसे अधिक जो श्रृंगार हमारे रामलला का किया गया है वह है उनकी बाल रूपी मुस्कान, जिस पर हम सभी न्योछावर जा रहे हैं। उनकी मुस्कान हमारे दिल में, दिमाग में और मस्तिष्क में अंकित हो गई है। तो बोलिए जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम।